So hi everyone, this is me your Abhishek sir, your master teacher of chemistry. So ये वीडियो उन लोगों के लिए काम का है जिनके Physics में कम से कम आठ से बारह चैप्टर्स पढ़ के हो चुके हैं। सो, मैं एक सिंपल सा कैलकुलेशन बताता हूँ कि आपको सोलह के सोलह चैप्टर्स पढ़ना बड़ी बात नहीं है, आपको उन चैप्टर्स को एग्जाम के पहले रिवाइज करना बड़ी बात है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं किसी बच्चे ने बारह चैप्टर्स ही पढ़े हैं, तो अगर एक चैप्टर का वेटेज में छः नंबर पकड़ता हूँ तो ट्वेल्व सिक्स हो जाएगा सेवेंटी टू। यार सेवेंटी मार्क के पेपर में तो दो मार्क का एक्स्ट्रा ही लिख के आ जाओगे। तो ये वीडियो उन्हीं लोगों का काम का है जिन्होंने बारह से लेकर के कम से कम आठ चैप्टर्स तो पढ़ के रखे हैं Physics के। और अगर आपका पढ़ के हो चुका है और आपको प्रैक्टिस करना है कि देखना है कि आपको आता है कि नहीं आता है, कितना आता है, तो ये सैंपल पेपर से, ये Physics का सैंपल पेपर नंबर वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फिफ्थ है। अब इसके बाद देखिए ध्यान से, ये सारी की सारी चीजें मैं आपको फ्री में प्रोवाइड करा रहा हूँ। अगर आपको ये चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिखेगा व्हाट्सएप ग्रुप का, उसमें ज्वाइन हो जाना है, या फिर टेलीग्राम चैनल का, उस दोनों में आपको मिल जाएगा। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे किसी व्हाट्सएप ग्रुप में ऑलरेडी ज्वाइंड हो तो आप नए ग्रुप में मत ज्वाइन होइए, ठीक है। इस बात का प्लीज़ ध्यान रखिएगा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत से बच्चे अलग अलग ग्रुप्स में ज्वाइन है, तो वो एक ही बच्चा पांचों ग्रुप में ज्वाइन है, तो इसकी वजह से दूसरों को चांस नहीं मिल पाता ग्रुप ज्वाइन करने का। तो अब बात करते हैं, देखिए यहाँ पर अगर आपने इसको एक सॉल्व कर लिया, सो अब मैं बताता हूँ उन बच्चों के लिए भी जिनका पांच से छह चैप्टर भी पढ़ के नहीं हुआ है, वीडियो के एंड में बताऊंगा कि उनको क्या करना है, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या है, define beat frequency, define Wien's displacement law, which which method of biasing, ये सब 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 क्वेश्चंस दिया हुआ है आपको, ए बी सी डी, इसके अंदर सब कुछ दिया हुआ है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो देखो, इसके बाद जैसे आप इसको स्क्रॉल करोगे ना तो यहाँ पर आपको इसका आंसर्स भी दिया हुआ है, अच्छी तरीके से सॉल्व करके दिया हुआ है। और अगर आप ये पांच सैंपल पेपर भी अच्छे से करके जाते हो, पांच सैंपल पेपर भी, तो आप पास तो डेफिनेटली हो जाओगे, ये मेरी गारंटी है। ये पांच सैंपल पेपर में से बहुत से ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे, ये आपको मिलेंगे एग्जाम में। ऑलराइट, सो इन क्वेश्चन, इन सैंपल पेपर्स को अच्छे से करके जाओ। देखो यहाँ पर मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर, तो इसमें आपको ये आइडिया आ जाएगा कि आपको कितने मार्क के लिए आता है ये क्वेश्चन, तीन मार्क के लिए, तो उस हिसाब से आपको कितना लिखना है। देखिए लिखने का तरीका देखिए, सबसे पहले कंस्ट्रक्शन, यहाँ पर देखिए उसने मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर का एक हेडिंग डाला है, फिर कंस्ट्रक्शन डाला है, फिर दो पॉइंट बनाया है, फिर इसके बाद डायग्राम बताया है, इसके बाद फिर इसके बाद वर्किंग इसका एक्सप्लेन किया है। ऑलराइट, इस तरीके से, इस तरीके से अगर आप समझ जाओगे ना, उसके बाद देखो इसका इक्वेशन इक्वेशन सब सॉल्व वॉल्व करके यहाँ तक दिखा है। तो इसमें बताया है कि भाई इतना लिखेगा ना, अगर कंस्ट्रक्शन का दो पॉइंट लिख रहा है तब जाकर के देखो खाली हाफ ही मार्क मिल रहा है। सोच, समझ रहा है बेटा मैं क्या कह रहा हूँ? तो तेरे को ये तो पता चल जाएगा कि कितना लिखना पड़ता है कितने मार्क्स के लिए। Getting my point, this is the very very simplest thing, right. देखो क्वेश्चन को कैसे स्टार्ट करना है, अगर न्यूमेरिकल आ रहा है तो देखो यहाँ पर कैसे, पहले क्या गिवन में जो जो दिया हुआ है, क्या पूछा है डायमीटर, क्या फॉर्मूला ये है, फिर उसके बाद आपने क्या किया, देखिए ध्यान से, ये फॉर्मूला क्या है, P equals to forty upon R है, ऑलराइट। तो इसके अंदर क्या है, सबसे पहले अपने को आर निकालना है, तो आर को इधर ले लिया, पी को इधर रख दिया, फिर इसके बाद टी यार, टी तो यहाँ पर रख दिया हम लोगों ने, पी यहाँ पर रख दिया, राइट। फिर इसके बाद इसको सॉल्व कर लिया, जस्ट सॉल्व करने के लिए यहाँ पे बताया कि इसको डिवाइड कैसे सॉल्व किया, लॉग इसका देखना है, फिर इसको माइनस करना है, एंटी लॉग निकालना है, पता है ना ए बाई बी क्या होता है, लॉग माइनस होता है, राइट। फिर इसके बाद आर की वैल्यू निकल गई, फिर इसका डायमीटर क्या होता है, डबल होता है, तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया, फाइव मिलीमीटर आ गया। यार चौचक है यार ये तो, यार मेरे को भी थोड़ा बहुत Physics आता है यार, ये तो न्यूमेरिकल है ना, न्यूमेरिकल तो बनते हैं ना यार। ये देखो, calculate the de Broglie wavelength of bullet moving with a speed of 90 millimetre per having a mass, मतलब एक पाँच ग्राम की बुलेट है, ऐसे मूव करके मेरे पास आ रही है, मेरे को ऐसे बोल रही है, मैं मैं उसके लिए बोल रहा हूँ आजा मेरे बाहों में समा जा, तो बुलेट आ रही है मेरे पास, ठीक है, 90 की स्पीड से आ रही है, ठीक है, 90 मीटर पर सेकंड की स्पीड से आ रही है, उसका पाँच ग्राम का मास है, ठीक है। तो वो जब आ रही है तो फिर डी ब्रॉगली, ये इक्वेशन है यार डी ब्रॉगली का, up to H upon M V, ठीक है, फिर ये मास, ये वेलोसिटी इसकी है, फिर एच प्लैंक्स कांस्टेंट रखो, सॉल्व करो यार, क्या है यार तुम्हें क्या डरते है Physics से, ठीक है। देखो ये निकल गया, ठीक है। फिर उसके बाद explain the term wave particle duality matter, ये तो तुमको, ये तो मेरे में भी था यार केमिस्ट्री में कि एक पर्टिकुलर पॉइंट पे नहीं रहता, वो पार्टिकल मूव रहता है, उसकी एग्जैक्ट पोजीशन और मोमेंटम नहीं निकाल पता कर सकते यार, ये तो सिंपल है यार, ठीक है। तो ऐसे आप पढ़ोगे ना तो आपको अच्छा लगेगा, मैं बता रहा हूँ ना, आप पढ़ना तो चालू करो, ठीक है, थियोरेटिकल क्वेश्चन है। तो फिर उसके बाद यहाँ पर देख लो, ये स्टेट लेंस लॉ, ठीक है, Lenz law, explain Lenz law, तो ये सब कुछ सब कुछ सब कुछ सब कुछ मैंने दिया हुआ है, ठीक है। ये व्हीटस्टोन ब्रिज के ऊपर है यार, इतना तो देखो मेरे को भी थोड़ा बहुत Physics आता है यार, ठीक है, तो तुम लोग भी अच्छे से पढ़ना चाहिए, आपको आ जाएगा रे, इतना ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है बच्चा। डिफाइन मैग्नेटाइजेशन, मैग्नेटाइजेशन का डेफिनेशन, उसकी ऐसा यूनिट डायमेंशन, ये सब पढ़ के जाओ अच्छे से, यही सब एग्जाम में आएगा। सैंपल पेपर टू है, इसका भी सोल्यूशन दिया हुआ है, ठीक है यार, यही सब ना मतलब मैं फ्री में प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो प्लीज़ उसकी कदर करिए और इसको सॉल्व करिए, ठीक है। ऑलराइट, सबको समझ में आ गया। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसका भी सोल्यूशन दिया हुआ है, ऑलराइट, एक एक एमसीक्यू से लेकर के पेपर सैंपल पेपर थ्री है। आप ये तीन चार, मैं तो बोलता हूँ ना, जिसका कुछ भी पढ़ के ना भाई, तू एक काम कर, सिंपल सी बात है, तू पाँच के पाँच सैंपल पेपर रट के जा, तू खुद से सोच, तो अगर पांच सैंपल पेपर रट के जा रहा है, ठीक है, अगर एक सैंपल पेपर की बात बताऊं, ये एक सैंपल पेपर 98 मार्क्स का होता है, कितने मार्क्स का होता है, 98 मार्क्स, ये तेरे को ही पता है, मेरे को ही पता है, ठीक है, मार्क्स विदाउट ऑप्शन और फिर मतलब विद ऑप्शन उसके हिसाब से 98 मार्क्स, ठीक है, और कम से कम 70 मार्क्स का तो पेपर आता ही आता है, ये आपको पता है क्या, 70 मार्क्स का रहता है और ऑप्शन ऑप्शन मिला करके 98 तक मार्क्स का पेपर जनरेट होता है। तो आप सोचो आप 98, 98, 98, 98, 98, 98, 98 मार्क्स के पांच पेपर करके जा रहे हो, तो आपको लगता नहीं है क्या उसमें से कुछ भी क्वेश्चन नहीं आएगा? इतना गया गुजरा है अपना किस्मत। अरे भाई कोरोना को सर्वाइव करके आया अपन, कोरोना को, समझ रहे हो ना। तो मैं बता रहा हूँ सिंपल तरीके से, आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से करके जाओ। अब इसके बाद जब तीस हजार सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो Physics के ऊपर इंपॉर्टेंट चैप्टर्स पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, थ्योरी के क्वेश्चन अलग, न्यूमेरिकल के क्वेश्चन अलग मैं दूंगा आपको इसी चैनल पे। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नए हो तो, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना, नोटिफिकेशन आएगी, नहीं तो नहीं आएगी। जैसे ये वीडियो काम की है ना, इसमें पता चल रहा है ना कि सर अपने को सैंपल पेपर प्रोवाइड करा रहे हैं, राइट, इसको अपन सॉल्व कर सकते हैं और इसके आंसर्स भी दिए हुए हैं। अगर अपन सॉल्व नहीं करें तो कम से कम अपने को क्या करना है, जैसे पहला चैप्टर पढ़ के हो गया, राइट, तो अपन देख सकते हैं हाँ भाई सैंपल पेपर में पहले चैप्टर में से क्या क्या क्वेश्चन आया है, ठीक है, क्योंकि कैसा ना बेटा सारे के सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन एक साथ आएंगे ऐसे ऐसे करके, बरोबर। पर अपने को क्या है, अपने को क्लासीफाई करना आना चाहिए, अरे हाँ ये चैप्टर में वन का क्वेश्चन है, ये चैप्टर में टू का क्वेश्चन है, राइट, ये चैप्टर नंबर के इस वन के क्वेश्चन में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया तो उसमें आंसर क्या लिखना है, ये अपना माइंडसेट क्लियर होना चाहिए। मैं बहुत से बच्चे लोग को देखा हूँ, एक मार्क का पूछता है, पांच छह लाइन लिख के आते हैं। अरे ऐसा नहीं करना है मेरे भाई, सबको समझ में आया। हमारी जो प्रॉब्लम है ना, वो प्रॉब्लम यही है कि हम लोगों ने पढ़ने का तरीका ही नहीं सीखा है, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया, दो टाइप के बच्चे लोग इसका यूज कर सकते हो। पहले ऐसे बच्चे जिनका पढ़ के हो गया वो अपने आप को टेस्ट कर सकते हैं कि उनको कितना आता है, राइट, उनकी प्रीलिम्स की प्रैक्टिस हो जाएगी, बोर्ड्स की प्रैक्टिस हो जाएगी। पांच पेपर सॉल्व करना है भाई, तीन तीन घंटे का टाइमिंग लगाओ, एक पेपर लो, खड़खड़ खड़खड़ सॉल्व करो, उसके बाद सोल्यूशंस कहाँ से देखना है, पीछे आंसर्स दिए हुए। दूसरे टाइप के वो बच्चे हैं जिनको कुछ भी नहीं पढ़ के हुआ, तो एक काम करो, चैप्टर वाइज चैप्टर पढ़ो, पहले चैप्टर का एक बार रीडिंग कर लो, फिर उसमें देखो उस चैप्टर में से इस सैंपल पेपर्स में से कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए, एनालिसिस करना सीखो। आपको एनालिसिस करना आना चाहिए कि अरे हाँ यूसीएम में से कौन कौन सा क्वेश्चन आया, राइट, और ईएमआई से कौन सा क्वेश्चन आया, ठीक है, समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ, एसी में से कौन सा है, सेमीकंडक्टर में से कौन सा क्वेश्चन आया। तो ये सब अगर आप एक बार आइडेंटिफाई करना सीख गए ना, फिर उसके बाद आप उसको अच्छी तरीके से रगड़ के तगड़ के पढ़ लो अच्छे से, तो आपका काम हो जाएगा। पांच के पांच सैंपल पेपर है, कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। और हाँ, मैंने आपको बताया है कि Physics को रोज पढ़ना है आपको, क्योंकि एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आप पे और मुझ पे इस पूरी दुनिया पे भारी है। तो Physics को एक ही चीज कहना है कि जान लगाना है या फिर जाने देना है, ठीक है, समझ में आ गया सबको। तो अभी मैं आपको मिलता हूँ ऐसी किसी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए राधे राधे। और एक बात बता दूं, देखो विस्टोन के ऊपर देखो इधर किसी सैंपल में मैंने दिखाया था, वापस से इधर सैंपल नंबर फाइव में भी आ गया। ऐसे बहुत से क्वेश्चन तुमको रिपीटेड भी दिखेंगे, समझ में आ गया, क्लियर हो गया। तो इन क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व करके जाओ। देखो ये वाला क्वेश्चन देखो अभी अभी हम लोग ने देखा था, राइट, वापस ये क्वेश्चन आ गया, राइट, मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर, देखो वहां पर भी देखा था हम लोग ने, यहाँ पर भी आ गया, समझा। देखो नीट लेवलेटेड डायग्राम और suspended coil moving coil galvanometer, वही है, रिपीट होता है। तुम लोग एक बार क्वेश्चन पेपर अच्छे एनालिसिस करना सीखेगा ना तो तुम लोग को सब समझ में आएगा, राइट। इस गेम को सबसे पहले समझो। मैं देखता हूँ अक्सर बच्चे फेल होते रहते हैं यूनिट टेस्ट में, सेमेस्टर में, बट वो गेम को नहीं समझ रहे। सबसे पहले गेम को समझो कि एक्चुअली में पूछ क्या रहा है, करना क्या है। कभी भी स्ट्रैटेजीज बनाओ, ऐसी नहीं रैंडमली मत चलना चालू कर दो, ठीक है। स्ट्रैटेजी बनाओ कि आज इस चैप्टर में क्या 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 करना है। एक बार स्ट्रैटेजी बन गई, टारगेट सेट हो गया, उसको एक एक करके अचीव करो। बड़े बड़ी स्ट्रैटेजीज मत बनाओ, खुद की छोटी स्ट्रैटेजी बनाओ। अगर नहीं बनती है तो एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ कि कितने दिन में कितने चैप्टर्स करने हैं, उसको देख लेना। आई बटन का लिंक यहाँ पे आएगा, उस पर क्लिक करके, ठीक है। तो आपको मिलता है नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए राधे राधे, जय महाराष्ट्र। और हाँ, पचास हजार का अपना टारगेट है, पचास हजार सब्सक्राइबर हो गए तो Physics के टीचर, बायो के टीचर, मैथ्स के teacher and only one master teacher Abhishek sir chemistry है, यहीं पे आपको पढ़ा के देंगे, ठीक है। तो तीस हजार सब्सक्राइबर के ऊपर अपना इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो आएगी Physics के रिगार्डिंग। तब तक के लिए राधे राधे, जय महाराष्ट्र।